अलो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं सरकार ने अब 18 वर्ष से जादा की आयू वाले भारतियों को वेक्सिनेशन की अनुमती दे दी है तो चलिए जाने कैसे करे रेजिस्ट्रेशन वो भी घर बैठे अगर आप पोटल से करना चाहते हैं तो पहले www.covin.gov.in पर जाएए वहाँ से sign in for yourself पर जाएए फिर आपको अपना mobile नंबर डालना है जिस पर one time password आएगा OTP भरने के बाद आपसे other details भी मांगी जाएंगी जैसे name, age, gender, area of residence उसके बाद एक photo ID proof जैसे आधार, driving license, passport आपको upload करना है upload करने के बाद आप अपना center और date available select कर अपना registration कम्प्लीट कर सकते हैं उसी तरह आप आरोग्य सेतु एप से भी registration कर सकते हैं आरोग्य सेतु एप के home page से COVID टैप पर जाकर vaccination section पर register now दबाएं फिर आपका mobile number पूछा जाएगा OTP भरने के बाद आपसे बाकी की details मांगी जाएंगी जैसे की आपका नाम, आपकी उम्र, पता उसके बाद एक photo ID proof जैसे की आधार, passport, driving license अपलोड करके आप अपना registration कम्प्लीट कर सकते हैं तो दोस्तों, अगर आप 18 साल से उपर हैं, तो किरप्या जल्द से जल्द Corona Vaccine के लिए registration करें और इसी तरह के useful informations के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें